क्या ही देखा है हमने ऑटो एक्सपो में Toyota हाइलक्स के साथ, जो ये है, ये इंडियन वेरिएंट तो कहीं से भी नहीं लग रहा। ये लग रहा है कनाडा, यूएस, यूके और पता नहीं कहाँ कहाँ पे ऐसे ट्रक्स का ना बहुत ज्यादा शौक रखते हैं लोग। लेकिन ये Toyota हाइलक्स ट्रक जो है ये स्टॉक ही था पहले, इसको बनाया गया है। किसने बनाया सर? आ जाओ। ये सर है जिनकी क्रिएशन है और क्या मशीन है भाई, मॉन्स्टर ट्रक जैसे बोलते थे हम बचपन में देखते थे, वैसा सा ट्रक है। सबसे पहले तो मैं ये दिखा दूं कि जैसे मेरी हाइट 5'11 है, बैठने के बाद मेरी कितनी होगी, लेकिन ये अगर मेरे सामने से गुजरेगा मैं कभी बैठ नहीं सकता इसके आगे भाई, डर लगेगा। ये, ये ऐसे, ऐसा लगेगा जैसे मेरे ऊपर चढ़ रहा है ये,
आप दिखेंगे भी नहीं अंदर से।
है ना, और दिखेगा भी नहीं कोई। इसके लिए तो अलग से सेफ्टी फीचर्स होने चाहिए। सर ये कितना इंचेस तक ये लिफ्ट, लिफ्टेड होगा ट्रक?
ये साढ़े छः इंच है।
साढ़े छह इंच लिफ्ट है।
हाँ जी,
यार बाकी सब चीजें बाद में बात करेंगे। मेरे को जो सबसे ब्यूटी इसकी लग रही है वो यही है, ये मेटल है, मेटल से बना रखा है, क्वालिटी वर्क है पूरा पूरा।
मेटल है,
और इनफैक्ट की थोड़ी सी पास से भी आके दिखा दो तो फिनिश वगैरह जो है, जिस तरीके के ये रिबेट्स या फिर जिस तरीके के बोल्ट्स यूज किए गए हैं एलेंकी वाले, इन्होंने कंट्रास्ट क्रिएट कर दिया ब्लैक पे। इनफैक्ट ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट अलग है, ये अलग है, है ना, और इसके ऊपर आ जाती है लाइट।
करेक्ट।
तो ये इंस्पिरेशन कहाँ से आ रही है आप लोगों के पास में इतना क्रिएटिव वर्क करने की, क्या सीन है ये?
पहले थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन किया था, फिर सारे सामान देखा कि क्या है लग सकता है, क्या अच्छा लगता है, तो कुछ डिफरेंट बनाने के लिए हमने जाके ये डिज़ाइन फैब्रिकेट करवाया। ये थाईलैंड में फैब्रिकेट करवा के फिर इंपोर्ट किया गया है।
ये जो लाइट है ये स्टॉक है क्या है ये?
ये लाइट स्टॉक है, ये डी आर एल जेड करी हुई है इसमें।
हाँ अच्छा, ये अलग से है।
हाँ जी,
तो और फिर ये वाला पार्ट आ गया एक एक्स्ट्रा में।
हाँ जी।
ये लाइट कौन सी है?
ये लाइट हमारे पास थ्री वे लाइट है, इसमें डी आर एल भी है, इंडिकेटर भी है और फॉग लाइट भी है, तीनों इसके अंदर।
हम्म, अच्छा, तीनों है इसके अंदर। फिर यहाँ पे ये फ्रंट पार्किंग सेंसर्स हैं इसमें आगे, है ना।
हाँ जी, ये स्टॉक वाले सेंसर्स इसमें इंटीग्रेट किए हुए हैं बम्पर में।
नीचे से अगर देख रहे हो ना तो रेड कलर का पूरा कंट्रास्ट है, और ये जो चीज है ये है इसका टोइंग हुक टाइप बना रखा है, और रेड कलर का ये भी कंट्रास्ट है। और ये जो रिंच होती है सर, ये कितना वेट खींच लेती होगी, मतलब क्या सीन होता है इसका?
ये ट्वेल्व थाउजेंड एल बी एस वाला विंच है।
इसके अंदर रिंच जो है वो छुपी हुई है तो दिखेगी भी नहीं, चाहे वो गंदी हो कुछ भी हो। ये चीज मेरे को बढ़िया लगी। कुछ लोग क्या करते हैं कि रिंच को एक्सपोज कर देते हैं बाहरी, और ये जो चीज है इसको छुपा रखा है पीछे की तरफ।
हाँ जी,
ये खलेरिया नाइट्स क्या है ये? इसका नाम है?
कले कलेरा नाइट्स हमारे ग्रुप का नाम है।
अच्छा,
तो वी रन this group, इसमें हम ऑफ रोडिंग वगैरह और ऑफ बीट प्लेसेस इंडिया में लेके जाते हैं सबको।
इंडिया में हर जगह।
हाँ जी।
बहुत बढ़िया भाई, फाइंड आउट कर लेना। अच्छा एक और अमेजिंग सी चीज दिखाऊं, ये है इसकी लाइट्स, और ये जो साइडों में है ना ये है एलईडी और बीच के अंदर है लेजर। और ये भी किंग्स कंपनी है या फिर लिखा, लिखा हुआ क्या सीन है?
नहीं, ये किंग्स कंपनी की लेज़र लाइट्स है, इसकी टू किलोमीटर्स की थ्रो है।
अच्छा एक चीज ना मैं एक बताऊं, कभी भी कोई मॉडिफिकेशन करता है उसको किस तरीके से वो मर्ज कर रहा है, ये सारे के सारे जो ये जो गैप्स है, ये जो एजेस हैं, ये जो जा रही है इसके अंदर क्रीज लाइंस, ये प्रॉपर होनी चाहिए। तो ये आपने खुद ही इसको किया है ऐसा अंदर की तरफ या होती है बॉडी ऐसी?
जो गाड़ी की ओरिजिनल बॉडी है वो ये वाली साइज़ की है।
बस इतना है।
हाँ जी, नहीं ये वाला, ये जो यहाँ से जो क्रिएशन है ये सारी हमारी खुद की क्रिएशन है, डिज़ाइन और सब कुछ हमने खुद बनाया है।
अच्छा ये वाला, ओके। हम्म
बिकॉज हमने जब ये व्हील्स लगाए, ये कम से कम चार चार इंची बाहर थे, तो वो कवर करना ज़रूरी था, वरना गाड़ी बहुत ज़्यादा गंदी लगती थी, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छी नहीं लगती थी।
बाहर थे। हाँ पत्थर भी उछालेगी,
पत्थर उछालेगी, कोई साइड में आ जाएगा तो उसको चोट भी लग सकती है।
उसको चोट भी लग सकती है। अच्छा, और मतलब इतना ये जो व्हील आर्चेस हैं ये आपने अलग से लगाए हैं इसमें, ये मेटल है, सब सब सारी चीजें मेटल है।
मेटल है। हाँ जी,
ये जो चीज मुझे लग रही है ये है ब्यूटी ऑफ वर्क, जिसमें कि आपकी गैपिंग जो स्पेसिंग है बीच की, ये बॉडी लाइन क्रीज लाइंस जो है कितनी प्रॉपर तरीके से आ रही हैं। ये सब कुछ मशीन से बनता है, हैंडमेड होता है ये?
ये सब हमारा हैंडमेड इन हाउस वो काम है।
अब आती है ये रूफ की बात, तो रूफ के अंदर एक ये पूरा पूरा कैरियर लगा रखा है, ये भी मेटल है।
हाँ जी,
ये मटेरियल कौन सा होता है? मेटल लोहा होता है, क्या होता है, स्टील होता है, क्या होता है ये?
इट्स मिक्स्ड एलॉय.
ये जो हिस्सा देख रहे हो ये होता ही नहीं इसमें, है ना? नहीं होता ना इसमें, सिर्फ और सिर्फ ये होता है क्योंकि पिक, क्योंकि पिकअप ट्रक के तौर पे ये आता है।
नहीं होता, पिकअप होता है ये।
तो यहाँ से यहाँ तक का ये हिस्सा होता है, ये इनका खुद का आपने खुद बनाया हुआ है।
हाँ जी,
अरे भाई ये पता है अमेरिका के अंदर कुछ ऐसे ट्रक्स चलते हैं जो सुपर लग्जरी क्लास के अंदर आते हैं, जो कि रैपर्स वगैरह, स्नूप डॉग वगैरह जो यूज किया करते थे ना अपने टाइम में एक वक्त में, वो ऐसे ट्रक्स होते थे। सस्पेंशन भी उनकी अपग्रेडेबल होती थी, हाई लो आप लोग कर सकते हो। तो ये कैनोपी का क्या सीन था, इसको क्यों बनाया गया पीछे?
हमने कैनोपी इसलिए चूज़ किया था कि एक्स्ट्रा मटेरियल्स आ सके, एंड इन केस हम जैसे हमारे ग्रुप है, जब घूमने जाते हैं, अगर हमने रहना भी है तो हम इसके अंदर रह सकते हैं।
हाँ। हम्म।
ये थ्री साइड से ओपनेबल है, बल्कि फोर साइड से। There is a window there also inside, कि हम अगर ये बंद कर दें तो वो वेंटिलेशन के लिए खोल के इसमें अंदर आराम से सो सकते हैं।
ओके, इस इसके अंदर सो भी सकते हैं।
हाँ जी,
ओ हाँ, दिखाओ जरा, दिखाओ। अच्छा, तो इसके बीच में जो एक पार्टीशन है वहां पे इसकी एंड है वो, या फिर नीचे भी?
नहीं वो भी हमने सारा बनाया हुआ है, कस्टमाइज़ किया हुआ है इसके अंदर से।
अच्छा, वाह, ओए होए, क्या बात है। अच्छा जी, नीचे स्टोरेज भी है, डेडिकेटेड स्टोरेज है।
हमने इसमें स्टोरेज सिस्टम करा है, इसमें ओरिजिनल Toyota का हमने ये बेड लाइनिंग डाली है और फिर ये ड्रॉवर्स डाले हैं जिसमें वी कैन, ये पूरी बेली में इसके अंदर तक जाते हैं और इसमें जितना मर्जी स्टोरेज है आपका इसमें चला जाता है एंड ऊपर में आप अपना एयर मैट्रेस लगा के आराम से सो सकते हैं।
हाँ। हम्म। ओ वाह, हाँ चल, देखो एक ना थॉट आ रहा है दिमाग में, रशिया यूक्रेन की वॉर हो रही है ना, गन सप्लाई कर सकते हैं इस ट्रक में। यहाँ पे स्नाइपर्स आ जाएंगे, यहाँ पे मशीन गन्स आ जाएंगे, आर्टिलरीज वगैरह के गोले वोले वहां आ जाएंगे। इतना स्पेस है, तो ये कितना लोड बेरिंग कैपेसिटी होगी इसकी, बंदा लेट जाए आराम से सो जाए?
आराम से, आराम से, बिकॉज इसमें सपोर्ट भी है, ये ड्रॉवर्स भी है, तो ये बंद हो जाते हैं, तो इसमें आराम से we can put at least around 500 kilo of weight.
डेढ़ सौ, डेढ़ सौ किलो। हाँ, Wow, चलो सो।
एंड ये सेंट्रल लॉकिंग से लॉक हो जाती है सारी, तो आपको एक्स्ट्रा जाके लॉक करना नहीं है कुछ।
अच्छा,
आप, हाँ जी, आपने गाड़ी लॉक करी तो आपकी सारी गाड़ी लॉक हो जाती है।
कनेक्टेड है मतलब, लॉक हो गई। ये इन हाउस है या ये बाहर से है?
ये इम्पोर्टेड है, कस्टमाइज करवा के बनवाया गया है।
ओके, इसमें पीछे रिवर्स टेल लैंप में एलईडी लाइट्स लगा रखी हैं जो कि काफ़ी हाई पावर होंगी ये, क्योंकि जब इतनी महँगी बिल्ड बनती है ना तो सब कुछ अच्छी क्वालिटी का लगा देते हैं लोग। फिर ये पीछे दो टोइंग हुक आ जाते हैं, इसको क्या बोलते हैं? इसका एक टेक्निकल वर्ड होता है, टो हुक कहलाता है।
ये भी टो हुक ही कहलाता है। हाँ जी।
तो इसके पीछे अभी तक ये सिर्फ शौकिया तौर पे या कुछ लगाया आपने इसके पीछे ट्रेलर वगैरह?
ट्रेलर वगैरह नहीं लगाया, रिकवरी के लिए हम बहुत यूज़ करते हैं। कोई फंस जाता है तो टो स्ट्रैप्स वगैरह लगा के इससे खींच ले, खींच सकते हैं।
फंस जाता है तो। अच्छा, चेन बढ़िया रहती है या फिर वो आजकल ना, नायलॉन वाली वो आती हैं रस्सियाँ, वो वो बढ़िया रहती हैं? हाँ,
इंडिया में बेसिकली फ्लैट स्ट्रैप्स मिलते हैं आपके पास, बट हम जो यूज़ करते हैं वी रोप टाइप के जो है वो यूज़ करते हैं जो स्ट्रेचेबल होते हैं।
फ्लैट वाले। अच्छा,
उससे क्या है, वो जब रिकवरी करता है तो झटका नहीं लगता एंड डैमेज का पॉसिबिलिटी भी कम हो जाती है।
हम्म। और झटके लगने से पता है क्या होता था, कुछ गाड़ियां जो रिकवरी कर रही होती थी उनका ये पूरा पूरा पार्ट बाहर आ जाता था, है ना, और जिसकी रिकवरी कर रहे होता था उसका फ्रंट बाहर आ जाता था।
करेक्ट।
ये तो बहुत सारे कांड हुए हैं। ये जो एंटीनाज हैं इसके अंदर, ये क्या काम करते हैं? क्योंकि दो दो बड़े बड़े एंटीनाज
एक शो का है, दिस इज़ फॉर अंदर जो रेडियो कनेक्टिविटी है उसके लिए।
ये उसका है। अरे रेडियो कनेक्टिविटी में कितने किलोमीटर तक ये इसके कनेक्ट रहता है?
अप्रॉक्सीमेटली फाइव।
फाइव किलोमीटर तक। तो अगर आसपास कोई है सेम फ्रीक्वेंसी पे तो उससे बात कर सकते हैं, ऐसा।
हाँ जी जी।
अब जी देखो, सबसे पहले तो ना यहीं से मजे लेने शुरू कर दो इसके, ये हम बातें करेंगे उस तरफ जाके। सबसे पहले देखो हाइट कितनी है, इधर इधर आते रहो और दिखाते रहो। जो टायर का साइज है, जिस हिसाब से ये टायर लगा रखे हैं लिफ्ट किट के साथ, और अगर इसी तरफ से दोबारा से देखें तो क्या तो सीन बनता है इसका, क्या लगता है ये ट्रक हर एक एंगल से। और मेरे को जो सबसे प्यारी जो चीज लग रही है इसके अंदर वो है यही है कि जो इसकी सस्पेंशन नीचे से एक्सपोज्ड है ना, वो सबसे ग्रेट लगता है, क्योंकि उससे ना एक लुक सा बन जाता है भारी भरकम। और दूसरा सबसे बड़ा पॉइंट वो यही है, ये जो टायर है, जो रिम है, एक बारी अच्छे से दिखा दो तो ब्लैक एंड रेड के कॉम्बिनेशन के अंदर ये रिम्स हैं, और बीच में ना मतलब अगर स्पोक्स कितने हैं, one two three four five six, तो ये कितने हैं, टेन स्पोक्स हैं इसमें, तो टेन स्पोक्स रिम्स हैं ये। और जो टायर है ये कौन सी कंपनी है सर? ट्रेमिन।
ए एम पी
अच्छा, और ये साइज क्या हुआ टायर का? ओके <laughs> दिखाओ दिखाओ भाई साहब, ये क्या लिखा हुआ है इसमें?
ये टायर।
Three two five fifty R twenty two one two two zero. ये तो खैर सीरीज होगी। ये तो खैर बहुत ही हाई फाई टायर हो गया ना, ये तो खैर बहुत बड़ा टायर हो गया ये।
हाँ जी,
वैसे ये टायर किस गाड़ी में चलते हैं, थोड़ी सी ये वाले एंगल से दिखाओगे तो अगर, ये किस गाड़ी के लिए होते हैं ये वाले टायर जो इसके अंदर लगा है?
ये आप किसी पे भी लगा सकते हो, बट ये बारह पॉइंट आठ इंच वाइड टायर है एंड इनकी हाइट जो है थर्टी फाइव इंच है।
हाँ, थर्टी फाइव इंचेस की हाइट है।
हाँ जी,
और ये वाइड कितना बता आपने?
ट्वेल्व पॉइंट एट इंचेस।
तो 12.8 इंचेस का वाइड है भाई। देखो ये हाथ, दो हाथ ऐसे ऐसे करके खोल के रखोगे, ऐसे करके रखोगे, ऐसे करके रखोगे, कुछ आइडिया हो गया होगा। मैं एक और आइडिया दे देता हूँ उससे। ये थर्टीन आईफोन थर्टीन फोन है, ये देखो ऐसा लगेगा, इतना वाइड है, ऐसे कर दिया तो ऐसे लगेगा, इतना वाइड है। इससे एग्जाम्पल मिल जाता है वीडियो के अंदर। ये रिम का क्या स्पेसिफिकेशन है, ये रिम कौन सा है इसमें?
ये कॉस्मोस कंपनी है, उसका ये डेविल वर्जन है, they call this a Cosmos Devil.
हम्म Devil.
हाँ जी,
अच्छा, पीछे इसके जो स्पोक्स है वो देखने में लग रहे होंगे जैसे पीछे से खाली है, लेकिन पीछे से पूरा भरा हुआ है ये, और पूरा हैवी मटेरियल से, मतलब पूरा पूरा ठोस ही है, क्योंकि इतने बड़े ट्रक का लोड संभालना है इसको, है ना।
हाँ जी, बिल्कुल।
इससे ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग गड्ढे वड्ढे में कुदाया, कोई टेंशन नहीं।
वो उनको कंपनी को हमने स्पेसिफाई किया था कि हमें रिम्स ऐसे चाहिए जो स्टर्डी हो और 100% रिलायबल हो ऑफ रोडिंग के लिए। प्लस क्योंकि हमारी गाड़ी रेड थी, हमें ये रेड अंदर था, तो उनसे ये सारी क्रोम की लाइंस इसमें व्हील्स में इंटीग्रेट करवा के रेड में करवाया था,
तो ये आपने ये कस्टम बनवाया।
कस्टम बनवाया है रिम।
अच्छा, एक ये भी बात है कि इतने बड़ा एक ही व्हील, एक ही व्हील इतना भारी भरकम हुआ कि कुछ नॉर्मल गाड़ियां तो खींच नहीं पाएंगी, लेकिन ये हाइलक्स ट्रक जो है इसका कुछ हॉर्स पावर का आइडिया कितनी होती होगी?
जो स्टॉक है इट्स 201 हॉर्स पावर और 500 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क है।
500 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क जो इंजन प्रोड्यूस करता है वो कैसा होगा? ये चीज बढ़िया लगी, इसके अंदर हाइड्रोलिक है, फॉर्च्यूनर वगैरह के अंदर भी ये ये नहीं आता है ना, है ना?
नहीं, ये हाइड्रोलिक हमने लगा रखा है।
अच्छा <laughs> अच्छा, इसमें भी नहीं आता, ये लगा रखा है। तो 500 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क दे रहा है ये। कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ शो के लिए लगा लेते हैं। ये स्नॉर्कल का काम होता है कि जब इसकी हाइट तक तो खैर पानी क्या ही आएगा <laughs> लेकिन फिर भी ये शो का, शो के लिए इसमें जब ये एयर इनटेक करता है, यहाँ से एयर इनटेक मिलती रहेगी इंजन को, तो इंजन चलता रहेगा।
<laughs>
इसकी कनेक्टिविटी आती है हमारे एयर फिल्टर से, जो एयर इनटेक होता है उसके लिए ना पाइप का जुगाड़ करना पड़ता है, और ये इतना फिनिशिंग से किया हुआ है। सर ये कंपनी से तो नहीं आता ना इसमें?
नहीं, ये स्नॉर्कल कंपनी से नहीं आता, ये बाद में हमने लगवा रखा है।
हाँ बाद में लगाया ना, लेकिन इतनी फिनिशिंग से कैसे लगा लिया कि उसके पाइप भी नहीं दिख रहे, वो नीचे से जा रहे हैं, ऐसे कैसे?
वो अंदर से इस फेंडर और बॉडी के बीच, चेसिस फ्रेम के बीच में से अंदर से आके कनेक्ट होते हैं अंदर।
हम्म अच्छा, तो ये करने में दिमाग भी लगता है और मतलब मैन पावर भी लगती है, पैसे भी लगते हैं।
बिल्कुल जी,
तो अब ये बता दो कि ये जो बड़े बड़े आपने जो व्हील्स लगा रखे हैं इसके अंदर, इससे गाड़ी की परफॉर्मेंस पे या फिर माइलेज पे या फिर स्पीड पे क्या फर्क पड़ता है?
हाँ जी। Mileage has gone down definitely, but उसको भी हम ठीक कर देंगे। उसके लिए गाड़ी को रीगियर करना पड़ेगा।
कैसे? रीगियर, एक वर्ड आ गया नया मार्केट के अंदर, अब यही वर्ड चलेगा, मैं तुम्हारी गाड़ी को रीगियर कर दूंगा, तुम्हारी थार की माइलेज नहीं आ रही मैं रीगियर कर दूंगा, ये वर्ड आ रहा है अब, ठीक है।
यस,
रीगियर करने के लिए हमें किन चीजों का ध्यान रखना पड़ता है?
बेसिकली गाड़ी में जब गाड़ी आती आई थी हाइलक्स, तो ये 30 इंच के व्हील्स होते हैं इनमें, हमने 35 इंच कर रखे, तो हमने 2.5 इंच इसमें व्हील साइज बढ़ा दिया
मोटा मोटा। अच्छा, ओके, और अच्छा ओके, तो ढाई इंच का ये व्हील साइज ही बढ़ गया, तो जिससे क्या हुआ कि जो इसके सिस्टम होंगे वो दिखा रहे होंगे ज्यादा स्पीड, वो आउट हो गए हैं सारे सिस्टम, इस वजह से माइलेज नहीं आ रही।
इन हाइट, वो सारे आउट हो गए हैं। हाँ जी, माइलेज, गियर रेशियोज सारे आउट हो गए, तो हमें सारे गियर रेशियोज री गियर करने पड़ेंगे।
ये गियर हम्म
to bring it back to stock.
और उसके बाद इसकी माइलेज ठीक हो जाएगी।
फिर it'll come back to normal and you'll get all your powers and everything extras back.
seriously ये ये बहुत बढ़िया पॉइंट है। अगर किसी को ये प्रॉब्लम आ रही है ना तो री गियर के बारे में पढ़ना वरना सर से पूछ लेना, इनका हर डिटेल हम दे देंगे। इनका अपना खुद का वर्कशॉप है, वहाँ पे जाके भी सब लोग काम करवा सकते हैं।
Definitely.
तो इसके अंदर अब इंजन अपग्रेड के अंदर क्या क्या प्लान है, मतलब क्या क्या होने वाला है?
We are going, इसमें हम इंजन अपग्रेड किट लगाएंगे एंड पेट्रोल बॉक्स लगाएंगे।
अच्छा, उससे
सो once that is done आपको फिर बुलाएंगे पावर अपग्रेड्स और री गियर होने के बाद दिखाने के लिए।
थ्रॉटल, थ्रॉटल में उसमें आता है कुछ फर्क है थ्रॉटल
थ्रॉटल वगैरह में टर्बो लैग्स जो है वो एलिमिनेट हो जाते हैं, टेन परसेंट पावर बूस्ट मिलता है एंड ऑल्सो फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ती है।
इसको बंद करने के लिए भी दो बंदे चाहिए। ये हो गया बंद। लेकिन अब ये है ड्राइवर साइड व्यू, और देखो फाइव इलेवन वाले बंदे से ये कितना ऊपर हो रहा है, ये सेवन फुट होगा इसकी हाइट है, है ना?
अभी ना भी नहीं है वो अप्रोक्सीमेटली होगा इतना।
सेवन फुट के आसपास मेरा हाथ जा रहा है, मैं हाथ ऐसे करके उठा सकता हूँ तो जाके ये मैं इसको टच कर पाऊंगा। बट अगर कोई शॉर्ट हाइट का बंदा है उसके लिए तो खैर बिल्कुल भी नहीं है। इसमें जैसे अगर किसी को चढ़ना हो और ये जो ड्राइवर्स कंपार्टमेंट है तो ये इतनी हाइट मिलेगी आपको। यार ये भी एक ना बहुत सोचने समझने वाली बातचीत है। शौक रखने के लिए उसको फिर बाद में पालना भी पड़ता है। इन दोनों में दोनों थोड़ा सा फर्क है, वो मैं बताऊंगा कैसे। तो ऐसे करके बैठ भी सकते हो टेबल की तरह। बहुत सारे फीचर्स ऐड हो जाते हैं। अगर मेरे को इसके अंदर चढ़ना है तो चढ़ने की एक ट्रिक यही होती है कि हम ये वाला रखते हैं ना, ये वाला रखते हैं और ऐसे करके सिंपल स्टेप के अंदर बैठ जाते हैं।
हाँ जी,
अंदर से एक बार अगर मैं इंटीरियर दिखा दूं इनका तो वही ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन है, पूरा अच्छे से मैनेज किया हुआ है, बिल्कुल क्लीन है, नीट है लुक। और म्यूजिक सिस्टम भी अपग्रेड किया हुआ ना आपने इसमें, क्योंकि ये अगर देख रहे हैं तो ट्विटर लगे हुए हैं तो हम्म, अच्छा ये स्पीकर्स लगे हैं बि-, बि-, बिल्कुल भारी।
हाँ जी, स्पीकर्स है ये, ये स्पीकर्स लगे हुए हैं। ट्वीटर्स आपके यहाँ है, वो स्पीकर्स लगे हुए हैं।
अच्छा, और यहाँ पे कंपोनेंट लगे हुए हैं,
हाँ, three way components in the front, पीछे टू वे कंपोनेंट्स है,
हाँ, बेस ट्यूब वगैरह, वूफर वूफर यहाँ पे सीट के पीछे फिट है।
दो सब वूफर्स हैं जो सीट के पीछे फिट फिट हो रखे हैं। हाँ
देखो अब क्या होता है, शौक रखना और फिर उसको बाद में पालना ये होता है कि शौक रखा सर ने, मेहनत करी और ये इन्होंने बनाया क्योंकि इनका खुद का ही एक गैराज है जहाँ पे कि जो शौकीन लोग हैं वो आके काम करवाते हैं। अब उसको पालना क्या होता है, इसके अंदर कॉस्ट जो लगी है वो कॉस्ट एक एक करके बता देंगे ऐसी लमसम, ठीक है। ये पूरा पैनल बनाने में कितनी कॉस्ट लगी है?
बम्पर्स इसके अप्रोक्सीमेटली तीन लाख रुपए के हैं।
तीन लाख रुपए के। लाइट हो गई ऑलमोस्ट सारी सारी मिला ली जाए तो डेढ़ डेढ़ लाख की लाइट है, दो ही लाख रुपए की।
हाँ, दो ही लाख रुपए की।
अब, अब ये जो ये आ जाते हैं, इस तरफ से आ जाओ, ये व्हील्स आ जाते हैं इसके,
ये व्हील्स बहुत एक्सपेंसिव थे मेरे लिए।
ये व्हील्स और रिम्स ये कितने के होंगे?
ये अप्रोक्सीमेटली मेरे को नाइन लैक्स के पड़े थे।
नाइन लैक्स के व्हील्स और रिम्स, इसमें तो एक नॉर्मल गाड़ी आ जाती है, ठीक है। <laughs> चलो ये जो बॉडी वर्क है ये जैसे इन हाउस भी हो गया, फिर भी इसकी कॉस्ट कितनी होती होगी?
Fifty thousand to a lakh is max, इतना ज़्यादा कॉस्ट नहीं आता।
fifty thousand, एट्टी थाउजेंड के आसपास। फिर ये एक ये आ जाता है स्टेपर।
ये तो ये stepper forty five, forty, forty five thousand का है।
अब एक जो मेन चीज है जिससे कि इसका ना लुक बन रहा है वो ये है कैनोपी। ये कितने की है आइटम पूरी पूरी?
इस canopy is approximately three and half lakhs.
थ्री एंड हाफ़ ओके अगर इसको क्लोज करना है ऐसी डायरेक्ट अच्छा इस, इसकी बिल्ड क्वालिटी कितनी सॉलिड बना रखी है?
या जस्ट push it
ये भी मेटल है? ये भी मेटल है? मेटल है क्या ये?
met नहीं मेटल एंड फाइबर मिक्स है।
फाइबर है? Metal and fibre mix वाह ओके तो ये सारी सारे एंटीने और ये पिछला वाला बम्पर अप्रॉक्स
हाँ जी। वो उसके साथ पैर ही है।
उसके साथ आ गया ये।
हाँ जी।
पीछे से और कोई चीज़ है जो आपने इसके अंदर बोर्ड वगैरह बनवाया वो इन हाउस है खैर।
वो इन हाउस है बोर्ड वगैरह क्या ही कॉस्ट आया होगा।
इंटीरियर में एक बारी रेयर सीट अगर दिखा दें इसकी तो ये देखो रेयर सीट भी बिल्कुल ज़्यादातर स्टॉक ही रखी हुई है ना आपने, है ना?
हाँ रियर सीट स्टॉक ही है।
रियर सीट स्टॉक है, बिल्कुल।
सब वूफर्स जो है हमारे इन सीट्स के पीछे हैं, बिल्कुल फिक्स्ड है।
ओके
सो, वो भी डिस्टर्ब नहीं करते हमें।
कैंपिंग भी कर सकते हो यार ऐसी गाड़ी से, कहीं पे फंस जाए बंदा, रास्ते में जंगल में जा रहा हो, फंस जाए, पीछे सो जाए, यहाँ पे उसका सामान रखा है सारा, स्टोव स्टोव, खाना वाना, जो भी उसको खाना है सब कुछ यहाँ पर रखा हुआ है।
बिल्कुल।
अंदर इंटीरियर के अंदर मैंने आपको दिखा दिया। अब बात आती है मेन मुद्दे की कि अगर जैसे शौक है तो और ये आपने जो गाड़ी बनाई है ऑलमोस्ट एक इसमें मॉडिफिकेशन कितने की हो गई होगी? Almost almost
Approximately thirty lakhs
approximately thirty lakhs तीन, तीस लाख रुपए की तो मॉडिफिकेशन है इसके अंदर। देखो गूस बम्स आने लगे। और कार कितने की है?
forty five lakhs forty four something थी फोर्टी फाइव के आसपास थी।
फोर्टी फाइव सेवेंटी फाइव का अप्रॉक्स हो गया ना।
हाँ।
देखो जी सेवेंटी फाइव लैक्स की कार बना के हम आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं। हमारा सिर्फ़ काम यही था, ये वीडियो बनाना। और अगर किसी को ऐसी मॉडिफिकेशन चाहिए, कुछ भी चाहिए, ऐसे व्हील्स ही चाहिए, कुछ बॉडी पैनल चाहिए तो हम डिटेल आप सभी लोगों को दे देंगे। बाकी इसका और भी वीडियो बनाएँगे, ऐसे और भी वीडियोस बनाएँगे, उन सबको देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लो। जहाँ भी देख रहे हो फॉलो कर लो शेयर कर दो, सब प्यार की बारिश कर दो हमारे ऊपर। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए keep watching keep rocking king Indian bye bye.